नमस्कार जय जोहर संगवारी हो स्वागा थे आप मन के अपन यूटीब चैनल सीजी रतनाव तो संगवारी हो आज मैं आप मन बलेक आए हमां चेज भाजी के रेसिपी चेज भाजी छत्ति जड़के फेमास भाजी ये संगवारी हो एहां असार सावन के महिना मां सब के कोला वारी मां बला थे संगवारी हो अब अगरक कैसे बना थे तेला चला मैं बता थां आप मनम्ला वीजिओं मों साबसे पहली हमां चेज भाजी ला बलिख से निमार ले थां एदेखाएधि ला कोला बला आरते ता इमा कच्रा ऊचारा ताको रिथे संगवारी होगा ने बढ़्या से हमां तोड़के नीमार लेаз सब्जी बनाबो तो संग्वारी हुआ मैं कड़ाही लगेश मा रख लिये हैं आब इमा मैं डाला था तेल ला तेल हां मर गराम हो गए है आब इमा मैं डाला था फोरन मा लसून ला लसून लाल मिर्चा के फोरन मा भाजी है बहुँ सुन्दर में ठाखे संग्वारी हुआ फिर मैं मा डाला था हरा मिर्चा त्याज अबेला हमला हलका लाली मा के आठ ले थोड़ा देर भून ले ना है त्याज रेका हमार फोरा नहां बढ़िया से भूझा गए है अब इमा मैं डाला था हुआ टमाटर ला फिर मैं डाला था अम्चूर जला भीगात रखें आज में पेज भाजीर संग्वारी हुआ अम्चूर में पका है अब इमा मैं डाला था हल्दी हल्दी हमाला कम डालना है संग्वारी हो काबर की भाजी में ज्यादा हल्दी नहीं लगाए फिर इमां डाला था मैं लाल मिर से पाड़र नमक थोड़ा से पानी थेल अच्छा से भूंज लेना है मां हेला अम्चूर में रांधा था संग्वारी हो आप मन चाहा तदही मां भी पका सका था तरह देखा हमार हल्दी मीच्चा अब अम्चूर अच्छा से पाग है अब इमां में डाला था मां भाजिल भाजिल हमाला थोड़ थोड़ करके डालना है संग्वारी हो एह पचकात जाही तहां फिर एमां डालना है एक के बार मां पूरा कडाहिया भार जाते तो अच्छा से एला खोवात नहीं बनाए प्रकार से थोड़ थोड़ करके हमला डाल लेना है यह देखा हमर भाजी है बढ़ी है से पचकात है एक पचकात जाहीं तहां बचे भाजी ले मां डाल लेना है तो यह देखा मैं सब भाजी ले मां डाल लिए हमां अवे देखा पचक के हाथ थोड़ा सो है आवेला हमला ढक के पकाना है बीच बीच मां खोलेना है पसंगवारी होआ हमार चेजवाजी है पक गहे वाए एला महें पंद्रा से बीच मिनार तक धीमी धीमी आज में पकाना है यह देखा हमार चेजवाजी है बहुत सुन्दर पक के तयार हो गहे अब मैं गेशला बंद कर ले था तो यह देखा संगवारी होआ हमार चेजवाजी बन के तयार हो गहे एहा कच्चा मिर्चा और बासीक साथ मां बहुत मिठा थे संगवारी हो अगर आप मला हमार वीडियो अच्छा लगी सोही ता लाइक सेयर सस्क्राइब जरूर करिया और एक घंए रेसीपील अपन घर मा जरूर ट्राइब करिया